हेलो काईज मेरा नाम है कैफ और आज मैं आप लोग के लिए लेकर है हो प्रिविव कंपनी का 4G कैमरा 4G कैमरा मेंगली वह होता है जो कि सिम काट के थूर वर्ट करता है तो मेरे पास दो तरीके का आप देख सकते हैं लोग को की हम एक दो मेरे हैं जोंडोर में यूज्प कर सकते हैं यह केमरा वागया में एक सकते इस केंदर आयोग कोणिकेशंपलिख सकतूर कैमरा है। क्च में वीडियो में आगे बता कने सब्सक्राइब करांग love बहुत सारे लोग जो विडियिस से बीलॉंग करते हैं उन लोगों सिंगल कामरे का रिकार्बेंट होता है जैसे कि छोड़ी सी मरे किसी चीज के किराने की बहुत सारा हमारा है चौप बहुत सारे लोग को यूज होता है इन चीजों का तो हम इस कैमरे को यूज कर सकते हैं अपने दुकान पर अपने घर पर जो लोग सिंगल कैमरा लगाना चाहते हैं तो वो इस कैमरे को यूज कर सकते हैं एक सिंगल कैमरे में मैमरी कार्ड और सिंग कार्ड लाके आप देख सक वो किसी भी काम का नहीं रहता है तो यह 4G camera बहुत ही अच्छा camera ट्रिव्य कंपनी ने लॉंच कर रहा है जिसके अंदर आप SIM card लगा दीजिए आपको क्या करना है किसी भी brand का एक SIM card खरीद रहा है और उसमें रिचार्ज करवा देना है जो भी अपका मंदली पैक होता है 149 का जैसे जतना भी आपको यूज करना है वह आप रिचार्ज करवा लिजे और इसी camera में SIM card, memory card दोनों चीज़ इंस्टॉल कर दीजे और इसको लगा दीजे पावर देकर और दु security है कितना megapixel का यह camera है सब कुछ मैं आपको basic से बताऊंगा इस वीडियो में और Wi-Fi और 4G में यह difference है कि Wi-Fi camera जो है आपका Wi-Fi के थुरू work करेगा और 4G camera जो है वो SIM के थुरू काम करेगा बहुत सारी company 4G camera launch कर रखा है बहुत सारी company हो ने मैंने एक दो company का वीडियो बना रख home mainly जो है indoor में यूज होता है और bullet जो है outdoor में यूज होता है तो इस company में दोनों ही चीजों का दोनों ही तरह का camera बना रखा है एक indoor के लिए एक outdoor के लिए अगर आप चाहते हैं कि मैं outdoor में अपने दुकान के बाहर या अपने घर के बाहर लगाऊ roadside का भी देखूँ तो आप न चलिए मैं इसका unboxing करता हूं और दोनों ही camera को online करने का सारा feature सेम है बिल्कुल ही सेम है मैं इस video में आपको बखाऊंगा वीडियो के आगे तो दोस्तों आप मेरे पास देख सकते हैं कि ट्रिव्यू कंपनी का dome and bullet camera दोनों ही 4G camera मेरे पास available है दोनों ही camera में same features available है एक camera outdoor के लि प्रिक करता हूं जो कि indoor camera है और इसमें बताता हूं आपको क्या क्या features available है यह camera 4G camera मैं आपको पहले ही बता दिया था 4G camera वह होता है मेली जिसके अंदर sim लाक्या वर्क कर सकते हैं यह camera जो है तीन मेगापिक्सल का camera है h.265 प्लस कंपरेशन के साथ आ जाता है इसका मतलब यह है कि यह camera आपके storage को भी बढ़ाता है और इसमें cloud storage भी अवलेबल है कितने सारे लोग चाहते हैं कि मेरे को 3 महीने चार महीने बहुत सारे recording चाहिए तो cloud storage purchase कर सकते हैं मैं वह भी आपको बताऊँगा कि storage कैसे purchase करना है तो इस camera यहां पर इसके बैक हिंड में देख सकते हैं कि features available है एक camera त्री मेगापिक्सल का है audio वीडियो दोनों ही 3 मेगापिक्सल में recording करता है full duplicate audio इसमें available है अगर आपने इसको अपने शॉप पे लगा रखा है तो आप सुन भी सकते हो वहां पर क्या बात हो रही है और आप बता भी सकते हो बोल भी सकते हो तो इधर से आवाज जाईए उस से यह night vision camera है तो यह camera night vision color है सबसे अच्छी features इसमें है कि यह camera night vision color है रात में आपको color vision चोग करेगा human detection इसमें available है mobile application इसका true cloud application है और इसमें 256 memory card supported है और इसके नीचे देखिए कि आप देख सकते हैं अगर आपके पास iPhone है तो इसको scan कीजिए अगर आपके पास Android है तो इसको scan कीजिए कितने सारों लोग अपने PC laptop में चलाना चाहते हैं तो यहां पर भी उसका application दिया हुआ है लेकिन मैं आपको बताऊंगा basic से कैसे इसको करना है तो चलिए मैं इसका unboxing करता हूँ और यह camera जो तो बॉक्स open करते के साथ ही ऐसा निकल के आता है जितना भी ट्रिव्यू का camera है सब मैं ऐसा निकल के आता है यह mainly application जिन लोगों को नहीं मालूम है वो इसको अगर scan करेंगे अपने scanner से तो आपको application शो कर जाएगा उसको डाउलोड कर लेना है तो बाद देखिए यह box मिल जा जाता है अडप्टर के बाद हमें हैंक करने के लिए कुछ खील वगएरा मिल जाती है उसके बाद देखिए camera में जो हमारा camera है क्यामरा देखिए हमारों बहुत ही शांदार camera में मिल जाता है और यह camera यहां देखिए रिशेट का बटन दिया हुआ है यह अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको डारेक्ट इंटरनेट प्रोवाइड कर वाकि इसको ऑनलाइन करूं तो आप इंटरनेट से भी कर सकते हैं सबसे अच्छा फीचर इसमें यह है और जिन लोग पास इंटरनेट नहीं है वह समें सीमकार्ट लागाकर यहां पर पीछे देख सकते हैं सिमकार्ट आप्शन अप्शन सिमकार मेमरी काड यह पर लग जाता है और यह आपको करके ब्रांडिंग आ जाता है तो मैं आपको इसको न तो फस्त में उपर में आपको शो कर जाएगा इस तरीके का आएगा इसको प्रेस करना है यह 9 कि 92 MB का एप्लिकेशन है इसको इंस्टॉल कर लेना है इंस्टॉल करने के बाद क्यामरे को मैं पावर दूंगा उसके बाद आपको बताऊंगा इसको एड कैसे करना है अपने डिस्प्ले पर और इसका क्लियरिटी भी दिखाऊंगा क्यामरा जो है में लिए 3 मेगा पिक्सल का में इसमें सिम कार्ट नहहीं लगाओंगा और मैं मैं इसमें इंटरनेट के द्वारा लैन के लगाके आपको ओंलाइन करके दिखाऊंगा आप लोग और मैं आपको पता दूँगा कि सिंग काट कहां पढ़ाएगा और मेमरी काट कहां पढ़ाएगा तो चलिए तो दोस्तों मैं कैमरे को पावर देता हूँ कैमरे को पावर देने के बाद आपको यहाँ पर लाइट ब्लिंग करेगा अगर light bling नहीं कर रहा है तो समझे कि camera को power नहीं मिला है कहीं और problem है तो camera को मैंने power दे दिया है और जैसे ही आपने camera या कहीं से लाकर camera कुछ भी करें तो उसको पहले reset कर लें यहां पर reset का button है इसको 5 second ट्रेस करके रखेगा तो camera reset हो जाएगा तो camera हमारा reset हो चुका है तो इसके आगे मैं बताता हूं कैसे इसको online करना है आपने device पर कैसे वीव करना है तो देखिए मैं application जो है डाउन्लोड हो चुका है उसके बाद इसको open करना है तो दोस्तों आप देख सकते हैं application डाउन्लोड होने के बाद ऐसा interface खुल के आएगा अगर आपने इससे पहले application को रजिस्टर कर रखा है तो आप उपर में number डालेंगे नीचे password डालकर डालकर डारेक रजिस्टर कर लेंगे अगर आप नए user है तो अपने फोन से रजिस्टर करना है इसको phone number से और उसके बाद इसको करने के बाद यहां पर यहां पर आपको बार्कोड दे रखा है बार को को स्कैन करना है और मैंने अपको बहुत बार बोला है कि बार को बार को आपको फोटो लेए ना जिससे कि वो सिक्योर रहे सेफ रहे तो मेरा जो है नेटवर्किंग ले रहा है डिस्प्लेइ दो से तीन सेकंड में कम्प्लीट हो जाएगा उसके बाद देखिए वर तो दोस्तो मैंने आपको बताया था कि इसको इंटरनेट देना है या सिंकर्ड लगाना है दोनों में से कोई भी चीज लगा कि इसको इंटरनेट प्रोवाइड करवाना है प्रोवाइड करवाने के बाद आप जैसे आपका वो कंफिग्रेशन कंप्लीट होगा आपको ऐसा इ खेल के लिएब रहा है नहीं तो उसके स्क्रींचोट ले लेना है क्योंकि क्यामरे पर घोट gezeigt जो एंप्पाद गृद्टा है अज दीमोड ने कर देता हूं इसको यह कामरा देखिया अच्छा क्लियरेटी है भी सब्सक्राइब और वीडियो के अंत में मैं क्लियेटिव दे दूँगा और मैं लोगों को बताना चाहतू कि ये कैमरा जो है वो मुवेबल नहीं है और टूवे आडियो कॉम्मिनिकेशन बहुत सारा फीचेस इसमें अबलेबल है बाकी जो भी जानकारी आपको चाहिए तो वीडियो में कमेंट करिए तो दोस्तो वीडियो अगर आपको helpful लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और ऐसे वीडियो के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद